नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। तो हिंदी और पर्यावरण अध्ययन के Practice Set हम आपको सॉल्व करा रहे हैं। तो जस्ट इससे पहले हमने Practice Set नंबर जो 13 था उसके 30 प्रश्न देखे थे, जो कि आपको साइड में आई बटन में पिछला वाला वीडियो हिंदी वाला मिल जाएगा। आज हम देखेंगे पर्यावरण अध्ययन के कुल 30 प्रश्न और ये प्रैक्टिस जो सेट है वो आपका 14 नंबर Practice Set है। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर 121 से। लास्ट में एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे। प्रश्न आपका 121 है कि एक खाद्य स्तर के दूसरे खाद्य स्तर में जाने पर ऊर्जा का जो ह्रास है वो होता है 20% होता है, 40% होता है, 80% होता है, 90% होता है। इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। बात करते हैं आंसर की, तो आपका चौथा ऑप्शन 90% जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि केवल और केवल 10% ऊर्जा का ट्रांसफर होता है। ये मैं आपको काफी बार बता चुका हूँ। और प्रश्न देखिए पूछने का तरीका कितना अच्छा है कि ऊर्जा का ह्रास मतलब कितनी ऊर्जा नष्ट हो जाती है। तो जब 10% ट्रांसफर हो रही तो नष्ट कितनी हो रही, 90% हो रही, तो आपका चौथा ऑप्शन 90% बिल्कुल सही हो जाएगा। बेहतरीन प्रश्न। अगला प्रश्न 122 प्रश्न है। एक तरफ आपको घास दे रखी है, प्रेरी, पंपास, वेल्ड या डाउन्स, और चार ऑप्शन नीचे दे रखे हैं और आपको सही मिलान करना है अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना और उत्तरी अमेरिका से। ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है, तो आपको रटा होना चाहिए कौन-कौन सी जो ये नॉर्मल गिनी चुनी ही पूछी जाती हैं। तो बात करते हैं चलिए आंसर की ऑप्शन 1 2 3 4 में से, तो आपका ऑप्शन दूसरा वाला बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। एक ऑप्शन डी होगा, यानी कि प्रेरी घास जो है आपकी उत्तरी अमेरिका में जो है वो पाई जाएगी। बी वाला आपका ऑप्शन सी से मैच करेगा, यानी कि जो पंपास है वो आपकी अर्जेंटीना में जो है वो पाई जाएगी। पाई जाएगी मतलब क्या, पाई जाती है। वेल्ड की बात करते हैं तो ये आपका अफ्रीका से मैच हो जाएगा और डाउन्स जो बचा आपका वो ऑस्ट्रेलिया से मैच हो जाएगा। कुछ थोड़ा सा ट्रिक से भी जोड़ सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए लिखा है अर्जेंटीना, तो अर्जेंटीना में क्या वर्ड आ रहा है, अर्जेंट वर्ड आ रहा है। तो पंप यहाँ पर देखिए पंपास में लिखा हुआ है, किसी को अर्जेंट ऑक्सीजन की जब जरूरत होती तो हम पंप ही तो यूज करते हैं, तो अर्जेंट से अर्जेंटीना जोड़ सकते हैं और पंप यूज करते हैं उससे पंपास यूज कर सकते हैं। ऐसे आप स्वयं से ट्रिक बनाकर याद रख सकते हैं। 123 प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से भाग में निर्वनीकरण का प्रभाव जो है नहीं है। चार ऑप्शन है, बताना है आपको ऑप्शन 1 2 3 4 में से। डायरेक्ट मैं आंसर की बात करूंगा, आपको बताना है कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो जो प्रभाव निर्वनीकरण का नहीं है वो नगरीकरण जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, इसमें जो है वो नहीं है। 124 प्रश्न कह रहा है कि आईएमडी यानी कि Indian meteorological department government of India की स्थापना किस वर्ष हुई? 1876, 1900 यानी 1900, 1950 या 2005। ऑप्शन 1 2 3 4 में से बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। बात कर लेते हैं आंसर की, तो आईएमडी की जो स्थापना है तो आपका ऑप्शन पहला वाला जो है वो सही होगा। देखिए 1876 यहाँ पर लिखा हुआ है, पर ध्यान आप 1875 रखिएगा क्योंकि अधिकतर जगह उन्नीस अठारह सौ पचहत्तर ही आपको देखने को मिलता है। 125 प्रश्न कह रहा है कि भूमि संरक्षण की जिस विधि में पहाड़ी ढलान को काट कर सीढ़ियां बना दी जाती है उसका नाम क्या है। बहुत ही अच्छा प्रश्न, महत्वपूर्ण प्रश्न। चार ऑप्शन है, बात करते हैं आंसर की कौन सा सही होगा। तो पहला आपका ऑप्शन समोच्च रेखीय कृषि इसे हम कहते हैं, ध्यान रखिएगा पूछा जाता है। 126 प्रश्न कह रहा है कि विश्व जलवायु परिवर्तन पर वर्ष 1997 में संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन कहाँ हुआ था। अच्छा प्रश्न है, चार ऑप्शन है, नागोया, क्योटो, टोक्यो, बीजिंग। बताना है आपको ऑप्शन 1 2 3 4 में से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो क्योटो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं 127, निम्नलिखित जो कार्यक्रम है इन पर ध्यान दीजिए। वनीकरण और व्यर्थ भूमि का विकास, पुनर् पुनर्नवीकरण और विद्यमान जो वन है उनमें पुनः पौधरोपण, लकड़ी जो है उसके अन्य जो विकल्प है उनको प्रोत्साहित और अन्य प्रकार के ईंधन की पूर्ति। और चौथा है पीड़कों और कीटों से होने वाले क्षय से वन क्षेत्र की हानि को रोकने के लिए पीड़कनाशक और कीटनाशक जो है उनके व्यापक प्रयोग का संवर्धन। उपरोक्त कथनों में कौन राष्ट्रीय वन नीति 1988 में सम्मिलित है, ये आपको बताना है। A B C, A B D, B C D या ए बी सी डी, चारों बताना है आपको कौन राष्ट्रीय वन नीति में सम्मिलित है। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन 1 2 3 4 में से पहला ही आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि ए बी और सी जो है वो सम्मिलित है, डी वाला जो है आपका नहीं है। 128 प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित ग्रीन हाउस गैसों में किस एक का उत्सर्जन पूर्णतः मानवोद्भवी है, एंथ्रोपोजेनिक है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड या हाइड्रोजन सल्फाइड। चार ऑप्शन में बताना है आपको कौन सा सही होगा। वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक भी करते रहिएगा, इतने अच्छे अच्छे प्रश्न हम आपको प्रैक्टिस करा रहे हैं तो एक लाइक तो आपका बनता ही है। आंसर की बात कर लेते हैं ऑप्शन 1 2 3 4 में, तो पहला ही आपका ऑप्शन सी एफ सी जिसे हम कहते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। एक सौ उनतीस प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन धूम्र नगर के नाम से जाना जाता है, स्मोक सिटी किसे कहते हैं, दिल्ली को कहते हैं, शिकागो को कहते हैं, लंदन को कहते हैं या लैन झाऊ को कहते हैं। इस प्रकार से चार ऑप्शन है, बताना है आपको कौन सा सही होगा। तो आपका ऑप्शन 1 2 3 4 में से बात करते हैं आंसर की। प्रश्न आपका इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन दूसरा वाला शिकागो जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, इसी को जाना जाता है। अगला प्रश्न 130 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से वृक्ष को पारिस्थितिकी आतंकवादी कहा जाता है? सफेदा, कुबानी, नारियल ताड़ या ग्रे एल्डर। इसी टाइप का प्रश्न आपसे यूपी टेट 2019 में भी पूछा गया था। चार ऑप्शन में बताना है आपको कौन सा सही होगा।
आंसर की बात करते हैं तो पारिस्थितिकी आतंकवादी सफेदा को कहा जाता है। अगला प्रश्न 131 कह रहा है कि जीवमंडलीय जो तंत्र है उसमें ऊर्जा तथा पदार्थों के निवेश और बहिर्गमन की प्रक्रियाओं का संचालन किस चक्र के माध्यम से होता है? भू रासायनिक चक्र, जैव रासायनिक चक्र, अवसादी चक्र या जैव भू रासायनिक चक्र। ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा सही होगा? बात करते हैं आंसर की तो बिल्कुल आपका ऑप्शन चौथा वाला जैव भू रासायनिक चक्र जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। 132 प्रश्न कह रहा है कि शाकाहारी जानवर क्या कहलाते हैं? उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता या तृतीयक उपभोक्ता। ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन दूसरा वाला शाकाहारी जो जानवर हैं वो प्राथमिक उपभोक्ता में आते हैं, यही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इजी सा प्रश्न है। यहाँ अगला प्रश्न, निम्नलिखित जो अभ्यारण्य उनको सही राज्य से सुमेलित करना है। गौतम बुद्ध, डालमा, सिमलीपाल, पेरियार और इस तरफ आपके राज्य दे रखे हैं बिहार, झारखंड, उड़ीसा या केरल। अब बताना है आपको सही मिलान इनमें से कौन कौन सा होगा। तो चलिए बात करते हैं आंसर की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इन चारों ऑप्शन में से कि आपको कौन सा सही मिलान पता होगा। देखिए सिमलीपाल बहुत पूछा जाता है तो उड़ीसा ही है आपका। पेरियार जो आपका है ये आपका, तो ये आपका केरल में ही पेरियार है। तो गौतम बुद्ध ये वाला ऑप्शन देखिए यहाँ पर है सी का सी, डी का ये तीसरा वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, जिसमें ए जो है आपका बी से मैच करेगा, गौतम बुद्ध झारखंड में और डालमा बिहार में। तो आपका बी ए सी डी वाला आपका ऑप्शन यानी कि तीसरा वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न एक सौ चौंतीस कह रहा है खाद्य श्रृंखला की सबसे बड़ी कमजोर कड़ी होती है। प्राथमिक उपभोक्ता, उत्पादक, द्वितीयक उपभोक्ता या सर्वोच्च उपभोक्ता। ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। बात करते हैं आंसर की तो आपका ऑप्शन चौथा वाला सर्वोच्च उपभोक्ता सही हो जाएगा। खाद्य जो श्रृंखला है उसकी सबसे बड़ी कमजोर कड़ी आप कह सकते हैं सर्वोच्च उपभोक्ता होगा। एक सौ पैंतीस प्रश्न कह रहा है कि वन्य जो जीव हैं उनको मारने तथा वनों को काटने से होता है मृदा अपरदन होता है, बाढ़ आना, सूखा पड़ना या सभी। ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से बताना है आपको कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन चौथा वाला ये सभी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। वन्य जीव को मारने और वनों को काटने से ये सभी चीजें होंगी, बाढ़ आना, सूखा पड़ना, ये सभी घटनाएँ होती हैं। 136 प्रश्न कह रहा है पारिस्थितिक तंत्र में जो ऊर्जा है उसका प्रमुख स्रोत क्या है? भूताप है, सूर्य है, ग्रीन हाउस गैसें हैं या चंद्रमा है। ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से बताना है कौन सा सही होगा। ये प्रश्न आपका इससे पहले भी मैं आपको करा चुका हूं, सूर्य आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न एक सौ सैंतीस कह रहा है कि डुगोंग नामक समुद्री जीव जो कि विलोपन की कगार पर है क्या है? उभयचर है, बोनी फिश है, शार्क है या स्तनधारी है। ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से बताना है कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन चौथा स्तनधारी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा।
मैं थोड़ा सा स्पीड में चल रहा हूँ ताकि आप थोड़ी सी जो अपनी स्पीड है उसको बढ़ा सकें। तीस प्रश्न को कोशिश कीजिए कि 10 से 15 मिनट में करने की कोशिश। कभी-कभी प्रश्न बड़े भी आ जाते हैं, इसलिए 20 मिनट तक का भी हो सकता है। वैसे कोशिश कीजिए कि 15 मिनट तक आप उसे कर ले जाएं। एक सौ अड़तीस प्रश्न कह रहा है कि संसाधन संरक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही इनमें से नहीं है। मैंने क्या कहा है, जहां नहीं लिखा उसको इस प्रकार हाईलाइट कर जरूर कर लिया करिए, गलत ना हो ताकि प्रश्न। अब चार ऑप्शन है, स्वयं से आप पढ़िए और बताइए कौन सा कथन सत्य यहाँ पर नहीं है, किसके संदर्भ में, संसाधन संरक्षण के संदर्भ में। Option one, option two, option three या ऑप्शन फोर। लगभग पांच से दस सेकंड तक का समय मैंने दे दिया। आंसर की बात करते हैं तो तीसरा वाला आपका बिल्कुल यहाँ पर सत्य नहीं है कि मिट्टी व जल दीर्घकालीन या परिवर्तनीय संसाधन है, अतः उनके संरक्षण उपायों की आवश्यकता नहीं है लिखा हुआ है, तो आवश्यकता तो है, तो आपका यही आपका ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि सत्य नहीं पूछा गया था, तो तीसरा आपका ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। 139 प्रश्न कह रहा है कि देश के पहले आपदा प्रबंधन प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना कहाँ की जा रही है? हैदराबाद में, बेंगलुरु में, लातूर में, चेन्नई में। ऑप्शन वन टू थ्री फोर, तो बताना है आपको कौन सा सही होगा। तो चलिए बात करते हैं आंसर की ऑप्शन वन टू थ्री फोर में, तो तीसरा आपका ऑप्शन लातूर महाराष्ट्र जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 140 कह रहा है कि राष्ट्रीय वन और वन्यजीव अभ्यारण्य जो है इसको सूची दो जो सीमावर्ती नगर हैं इनके साथ सुमेलित करना है। नीचे आपको ऑप्शन भी दे रखे हैं और बताना है इन चारों ऑप्शन में कौन सा सही होगा। तो आपका ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से आंसर की बात करते हैं तो पहला ही आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, जहां पर जो चंद्र प्रभा है वो आपका वाराणसी से मैच करेगा, जो बी वाला करेरा ऑप्शन है वो आपका झांसी से मैच करेगा, जो सी वाला जयसमंद है वो आपका ई उदयपुर से मैच करेगा, और जो नाहरगढ़ है आपका ऑप्शन वो ए यानी कि जयपुर से मैच करेगा। इस प्रकार से आपका पहला वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल जो है वो सही हो जाएगा। 141 प्रश्न कह रहा है कि घटपर्णी के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक जो है घट में रूपांतरित होता है? स्तंभ होता है, सत्ता होता है, अनुपर्ण होता है, पर्णवृत्त होता है। बताना है आपको ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका ऑप्शन दूसरा वाला सत्ता जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ये आपका बिल्कुल हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है कौन सा पारिस्थितिक तंत्र का अंग नहीं है? नहीं है आपको बताना है। उत्पादक, उपभोक्ता, पोषण स्तर या व्यापार। इजी सा प्रश्न है, स्पष्ट तौर पर आपको समझ में आ रहा है व्यापार आपका अंग जो है वो नहीं होता, यही आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। एक सौ हमने जो प्रश्न देखा था ये 142 देखा है, तो हम 143 प्रश्न देखते हैं, ये तो दोनों हम देख चुके हैं, यहाँ से देखते हैं 143 प्रश्न आपका कह रहा है कि क्लोरीनीकरण पानी को शुद्ध करने का एक प्रक्रम है, क्लोरीन की रोगाणुनाशी जो क्रिया है उसका मुख्य कारण क्या है?
पानी में क्लोरीन मिलाए जाने पर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का बनना, पानी में क्लोरीन मिलाए जाने पर हाइड्रोक्लोरस अम्ल का बनना, पानी में क्लोरीन मिलाए जाने पर नवजात ऑक्सीजन का बनना या पानी में क्लोरीन मिलाए जाने पर हाइड्रोजन का बनना। तो बताना है आपको ऑप्शन वन टू थ्री फोर में कौन सा सही होगा। बात कर लेते हैं आंसर की, तो आपका बिल्कुल आपका ऑप्शन दूसरा वाला पानी जो है उसमें क्लोरीन मिलाए जाने पर हाइड्रोक्लोरस अम्ल का बनना जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। एक सौ चौवालीस प्रश्न कह रहा है कि विश्व में सर्वाधिक जो लवणता है वो पाई जाती है ग्रेट सॉल्ट लेक में, मृत सागर में, प्रशांत महासागर में या वॉन झील में। आपको बताना है ऑप्शन वन टू थ्री फोर में कौन सा जो है वो सही होगा। विश्व में सर्वाधिक लवणता पाई जाती है। वैसे मैं ये प्रश्न आपको करा भी बहुत बार चुका हूँ और इम्पोर्टेंट भी आपका ये बहुत है। तो बात करते हैं चलिए आंसर की, तो आपका ऑप्शन चौथा वाला वान झील जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। टर्की की वान झील मैं काफी बार बता चुका हूँ, जिसमें 330 परसेंट जो है लवणता आपको देखने को मिलती है। उसके बाद नंबर आता है मृत सागर का, जिसमें यदि बात करें तो 238 परसेंट जो है आपको लवणता देखने को मिलती है। फिर आपका संयुक्त राज्य अमेरिका की जो ग्रेट सॉल्ट लेक है इसका नंबर आता है जिसमें 220 परसेंट, कितनी 220 परसेंट जो है लवणता पाई जाती है। तो ये परसेंटेज भी आप याद रख सकते हैं, आपको अरेंज करने में हेल्प करेगा। 145 प्रश्न कह रहा है कि पर्यावरण से अभिप्राय क्या है। चार ऑप्शन दे रखे हैं आपको, यहाँ पर पढ़ना है, समझना है कौन कौन से ऑप्शन सही है। पहला तो आपका बिल्कुल सही है कि भूमि, जलवायु, पौधे, ये वाला बिल्कुल सही है, उन सब बोर्ड ये भी आपका, क्योंकि ये सब सीधे सीधे डेफिनेशन होती हैं। जब दो ऑप्शन है सही है तो तीसरा भी सही होगा, उपरोक्त सभी आपका सही हो जाएगा। 146 प्रश्न है कि मानव निर्मित जो पारिस्थितिक तंत्र है वो इनमें से कौन सा है। वन है, फसल है, घास स्थल है या अलवणीय तथा परितंत्र है। बताना है आपको ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा जो है वो सही होगा। मानव निर्मित पारिस्थितिक तंत्र जो है इनमें से कौन सा है, आप सभी जानते हैं। मैंने आपको एक प्रश्न इस टाइप का कराया था, प्राकृतिक और मानव निर्मित में जो फसल होती है वो मानव निर्मित पारिस्थितिक तंत्र में आती है। दूसरा आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। एक सौ सैंतालीस प्रश्न कह रहा है कि जो निम्नलिखित क्षेत्र हैं उन पर विचार कीजिए। पूर्वी हिमालय, पूर्वी भूमध्य सागरीय क्षेत्र, उत्तरी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, उपरोक्त में से कौन सा जैसे जैव विविधता का या के हॉट स्पॉट हैं? केवल ए, ए और बी, बी और सी या ए, बी और सी तीनों। बताना है आपको ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा जो है वो सही होगा। आंसर की बात करते हैं तो आपका केवल और केवल ए जो है वो बिल्कुल सही होगा। पूर्वी हिमालय जो है आपका जैव विविधता के हॉट स्पॉट के अंतर्गत आता है।
148 प्रश्न कह रहा है, मृदा प्रदूषण का सबसे महत्वपूर्ण कारक जो है वो हो सकता है। बताइए, कांच से होती है, प्लास्टिक से होती है, अपमार्जक से होती है या CO2 से होती है? चार ऑप्शन में छाटना है आपको कौन सा सही होगा। आंसर की बात कर लेते हैं तो आपका ऑप्शन दूसरा वाला प्लास्टिक जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। मृदा प्रदूषण का सबसे महत्वपूर्ण कारक कभी भी आपसे पूछा जाए प्लास्टिक होती है। प्लास्टिक मृदा में जो है वो सालों साल पड़ी रहती है, गलती नहीं है, इसीलिए प्लास्टिक बैन भी की जा रही है लगातार। 149 प्रश्न कह रहे हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सिगरेट के धूम्रपान से व्यक्ति बेंजीन के प्रभाव में आता है। बेंजीन एक ज्ञात कैंसर कारक है। ये दो कथन दे रखे हैं और लिखा है निम्नलिखित जो कथन है उन पर विचार कीजिए। फिर कह रहा है कि उपरोक्त कथनों में से कौन सा या से कथन सही है? केवल पहला सही है, केवल दूसरा, पहला और दूसरा दोनों, या ना तो पहला और ना ही दूसरा। तो बताना है आपको ऑप्शन वन टू थ्री फोर में से कौन सा जो है वो सही होगा। बात कर लेते हैं चलिए आंसर की, तो बिल्कुल आपका ऑप्शन तीसरा वाला, पहला और दूसरा, और दोनों ही कथन आपके बिल्कुल सही हैं कि सिगरेट के धूम्रपान से व्यक्ति बेंजीन के प्रभाव में आता है और बेंजीन एक ज्ञात कैंसर कारक है। ये हमारा लास्ट प्रश्न था। इसके बाद एक प्रश्न हम आपसे भी पूछेंगे, पर वो प्रश्न पूछने से पहले वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो, इतने अच्छे अच्छे प्रश्न प्रैक्टिस करा रहे हैं, एक लाइक तो आपका बनता ही है ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे आपके एक लाइक से। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके भी अवश्य जुड़ जाइएगा ताकि आगे आने वाला कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, सर्च करके भी आप जुड़ सकते हैं। देखते हैं वो प्रश्न, जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं। 150 नंबर वाला प्रश्न हम आपसे पूछ रहे हैं कि किस उपग्रह द्वारा ओजोन जो छिद्र है उसकी उपस्थिति दर्ज की गई? निम्बस सेवन के द्वारा, लैंडसेट थ्री के द्वारा, गोज के द्वारा या टिरोस एन के द्वारा। प्रश्न का थोड़ा सा लेवल हाई है, बहुत दिन से इजी इजी प्रश्न पूछ रहे जा रहे थे, आज थोड़ा सा कठिन प्रश्न पूछा गया है। तो सभी लोग ऑप्शन वन टू थ्री फोर के ऑप टाइप से भी बता सकते हैं या डायरेक्ट ऑप्शन भी टाइप करके बता सकते हैं कौन सा जो है वो सही होगा। तो इसी के साथ हमारे आज के सभी 30 प्रश्न समाप्त होते हैं। टोटल 30 में से कितने प्रश्न सही रहे वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके अवश्य बताइएगा। आज के वीडियो में इतना ही। फिर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।